हाय गाइस, मैं हूं आपका होस्ट इशफाक और आप देख रहे हो आपकी अपनी YouTube channel Jk Job Updates। तो चलिए मैं आपको आज की जॉब अपडेट प्रोवाइड करता हूं। एसएससी ने फ्रेश जॉब नोटिफिकेशन आउट की है। नियरली साढ़े सात हज़ार वैकेंसीज एसएससी ने आउट की है। ये जो वैकेंसीज एसएससी ने आउट की है ये सभी GRADUATE LEVEL vacancies है, यानी जो भी कैंडिडेट्स ग्रेजुएट होंगे वो इन वैकेंसीज़ के लिए एलिजिबल है, वो अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे मैं आपको एडवांस में ही बता दूँ, जो candidates J and K UT से अप्लाई करेंगे उनका जो एग्ज़ाम सेंटर रहेगा वो रहेगा जम्मू, सांबा एंड श्रीनगर में। चलिए आगे बढ़ते हैं, हम इन डिटेल में इस नोटिफिकेशन में देखते हैं क्या मेंशन किया है एसएससी ने। ऑलरेडी से रजिस्ट्रेशन प्रोसेस स्टार्ट हो चुकी है एंड लास्ट डेट रहेगा थर्ड मई 2023। ठीक है गाइस, तो यहाँ पे आपका जो रिटन एग्ज़ाम होगा वो होगा सीबीटी फॉर्मेट में, कंप्यूटर बेस्ड आपका एग्ज़ाम होगा, टायर वन एंड टायर टू। यहाँ पे टायर वन के लिए गाइस इन्होंने टेंटेटिव डेट भी मेंशन किया है, टेंटेटिवली इन्होंने शेड्यूल किया है जुलाई 2023 में आपका टायर फर्स्ट होगा। यहाँ पे अगर हम वैकेंसीज़ की बात करें, लेवल एट की आपकी सैलरी रहने वाली है forty seven thousand six hundred से लेकर one lakh fifty one thousand one hundred तक। असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर की वैकेंसीज़ आई है, असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर की वैकेंसीज़ आई है। ये जो वैकेंसीज़ है ये डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में फिल की जाएंगी। एज लिमिट यहाँ पे आप देख सकते हो एटीन से लेकर थर्टी तक जिनकी एज होगी वो एलिजिबल है। एंड then guys आगे मैं आपको एज रिलैक्सेशन भी दिखाऊंगा कि क्या एज रिलैक्सेशन रहने वाली है। वेरियस कैटेगरीज के लिए इन्होंने अलग अलग से एज रिलैक्सेशन मेंशन किया है। उसके बाद अगर हम बात करें यहाँ पे आपको गाइज असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर की वैकेंसीज देखने को मिलेंगी। वेरियस डिपार्टमेंट्स में ये वैकेंसीज फिल होंगी, लाइक मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज़, इसी तरह से intelligent bureau, ministry of external affairs और भी बहुत सारे डिपार्टमेंट्स है जिनमें इन वैकेंसीज़ को फिल किया जाएगा। लेवल सेवन की आपकी सैलरी रहेगी forty four thousand nine hundred से लेकर one lakh forty two thousand four hundred तक। इनके लिए भी एज ट्वेंटी से थर्टी, एटीन से थर्टी, ट्वेंटी से थर्टी, यानी अलग अलग से यहाँ पे एज लिमिट इन्होंने मेंशन किया है। उसके बाद अगर हम नीचे आए फिर से गाइज यहाँ पे आपको assistant and assistant section officer की वैकेंसीज देखने को मिलेंगी, एज एटीन से लेकर थर्टी तक। पे लेवल यहाँ पे आप देख सकते हो three thirty five thousand four hundred से लेकर one lakh twenty four thousand. उसके बाद executive assistant, research assistant, divisional assistant, sub inspector, यहाँ पे इन्होंने उसके बाद अगर हम नीचे आए sub inspector, junior intelligence officer, junior statistical officer, ये सभी वैकेंसीज वेरियस डिपार्टमेंट्स में फिल होने जा रही है। साढ़े सात हज़ार की वैकेंसीज गाइस इन्होंने आउट की है। साढ़े सात हज़ार वैकेंसीज GRADUATE LEVEL की एसएससी ने आउट की है। अगर आप जेकेएसएसबी को छोड़ के एसएससी की तरफ जाओगे आप गाइज इजीली से जॉब हासिल कर पाओगे। थोड़ी बहुत आपको हार्ड वर्क करनी होगी एंड ईजिली से फेयरली आपकी सिलेक्शन विद इन टाइम हो जाएगी। ऐसा नहीं कि जेकेएसएसबी की तरह से तीन चार साल लग जाएंगे। टाइम पे आपका एग्ज़ाम होगा, टाइम पे आपका लिस्ट आएगा, टाइम पे आपकी डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगी एंड टाइम पे आपकी अपॉइंटमेंट होगी। ऑडिटर की वैकेंसीज आई है वेरियस डिपार्टमेंट्स में, सैलरी 29,200 से लेकर 92,300 तक। उसके बाद यहाँ पे पोस्टल असिस्टेंट की वैकेंसीज देखने को मिलेंगी आपको, सीनियर सेक्रेटरीट असिस्टेंट की वैकेंसीज देखने को मिलेंगी, टैक्स असिस्टेंट, सब इंस्पेक्टर फिर से। तो वेरियस वैकेंसीज गाइज आई है। आप जाके एसएससी के ऑफिशियल वेब पोर्टल से ऑनलाइन रजिस्टर कर सकते हो, अपना फॉर्म सबमिट कर सकते हो। यहाँ पे गाइज आप एज लिमिट भी देख सकते हो, यहाँ पे इन्होंने एज रिलैक्सेशन वगैरह भी मेंशन की है। यहाँ पे आप देख सकते हो जो S C S T category के कैंडिडेट्स हैं उनको पाँच साल की यहाँ पे एज रिलैक्सेशन दी गई है। ओबीसी के लिए थ्री इयर्स, पीडब्ल्यूडी के लिए ten years and PWD OBC के लिए thirteen, PWD SC ST के लिए फिफ्टीन, एक्स सर्विसमैन के लिए थ्री इयर्स यहाँ पे इन्होंने तीन साल की एज रिलैक्सेशन मेंशन की है। इसी तरह से और भी जो विडो डाइवर्सड वुमेन्स होंगे या जुडिशली सेपरेटेड होंगे उनके लिए अप टू फोर्टी इयर्स की एज रिलैक्सेशन यहाँ पे इन्होंने मेंशन की है। बोथ मेल फीमेल सभी अप्लाई कर सकते हैं ये जो GRADUATE LEVEL VACANCIES out की है जेकेएसएसबी ने। उसके बाद अगर हम नीचे आए यहाँ पे एसएससी की खास बात क्या है, जब भी इनको वैकेंसीज एडवर्टाइज़ करनी होती है तो ये साथ ही में सिलेबस भी निकाल देते हैं। ऐसा नहीं कि जेकेएसएसबी की तरह आज इन्होंने नोटिफिकेशन निकाल दी, फिर एक महीने के बाद सिलेबस आएगा, तब तक तब तक कैंडिडेट्स ठीक है ठोकरे खाते रहते हैं, सिलेबस ढूंढते रहते हैं इंटरनेट पे। यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं होता है। यहाँ पे गाइस जैसे ही वैकेंसीज आउट होती है उन्हीं के साथ सिलेबस भी सिलेबस भी आउट किया जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हो ये रहेगा आपका syllabus assistant audit officer, assistant accounts officer के लिए। यहाँ पे आपको सब टॉपिक्स भी देखने को मिलेंगे। इसी तरह से सभी वैकेंसीज़ का यहाँ पे आप सिलेबस चेकआउट कर सकते हो। ये जो नोटिफिकेशन है इसकी लिंक मैं आपको वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करूँगा। या आप हमारे Telegram Channel या वेबसाइट को भी विजिट कर सकते हो पीडीएफ के लिए, या WhatsApp Group में भी आप ज्वाइन हो सकते हो, जो कि लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगी। इन वैकेंसीज़ के लिए गाइस जब आप अप्लाई करोगे आपको एप्लीकेशन फ़ी पे करना होगा हंड्रेड रुपीज़ का ऑनली। इसके बरक्स अगर आप जेकेएसएसबी के लिए अप्लाई करोगे तो आपसे फोर हंड्रेड, फाइव हंड्रेड चार्ज किए जाते हैं। यहाँ पे सिंपली वन हंड्रेड आपको फ़ी पे करना है, जो कि आप ऑनलाइन कर सकते हो किसी भी एप्लीकेशन से, जो भी आप पेमेंट मेथड यूज़ करते होंगे। तो ये जो वैकेंसीज़ है गाइस आप इनके लिए अप्लाई कीजिए, प्रिपेयर कीजिए एंड इंशाल्लाह होपफुली आपकी जो सिलेक्शन है वो हो जाएगी। तो चलिए गाइस मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो के डिस्क्रिप्शन को फॉलो करना पीडीएफ के लिए एंड WhatsApp Group में ज्वाइन करना, टेलीग्राम में ज्वाइन करना, इंस्टा पेज को फॉलो करना छोटी छोटी Latest updates के लिए। Okay, thanks.